कौन सा background अच्छा लग रहा है, ये, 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 ये या कोई भी नहीं? जी आप बिल्कुल ठीक समझे, इनमें से कोई भी हमारा असल background नहीं है, बल्कि हमारा एक्चुअल background कुछ ऐसा है। अगर आप भी मेरी तरह face cam videos बनाते हैं लेकिन आपको ये टेंशन रहती है कि आपका background बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और professional लुक नहीं दे रहा, तो इसी प्रॉब्लम का आज हम एक सोल्यूशन लेके आए हैं जिससे आपकी वीडियोस बिल्कुल professional हो जाएंगी। ये सोल्यूशन ज़रा भी एक्सपेंसिव नहीं है, बल्कि ये बिल्कुल सस्ता और आसान सोल्यूशन है। तो जो सबसे पहला स्टेप आपको लेना है वो आपको अपने background वॉल पे एक ग्रीन कलर का कपड़ा लगा लेना है। वो बिल्कुल सादा कपड़ा होना चाहिए, किसी भी किस्म का उसमें डिज़ाइन नहीं होना चाहिए। और ज़रूरी नहीं है कि आप ग्रीन कलर का कपड़ा ही लें, लेकिन I would recommend कि आप ब्लैक, वाइट और स्किन कलर का कपड़ा बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि ये कलर्स आपके बॉडी पार्ट्स में होते हैं। जैसे कि आपकी आइज़ में ब्लैक और वाइट कलर होता है। अगर आप ब्लैक या वाइट कलर का background में कपड़ा लगाएंगे तो आपकी आंखें भी ट्रांसपेरेंट हो जाएंगी और आपकी आंखों के अंदर से background नज़र आएगा, जिससे आपकी आंखें आगे भी देख सकेंगी और पीछे भी देख सकेंगी। ना ही ऐसे कलर का कपड़ा हो जिस कलर के कपड़े आप यूजुअली पहनते हैं। तो इसीलिए ज़्यादातर आवाम ग्रीन कलर का कपड़ा background में लगाती है, क्योंकि अमूमन हमारे कपड़ों में ग्रीन कलर नहीं होता और ना ही हमारे बॉडी पार्ट्स में कोई ग्रीन कलर का पार्ट है। तो ये एक कलर का कपड़ा लगाने के बाद आपने अपना क्लिप जो है वो रिकॉर्ड कर लेना है, जैसे कि मैंने अपना क्लिप रिकॉर्ड कर लिया हुआ है। तो चलिए बाकी आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पर दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैंने पहले से एक क्लिप रिकॉर्ड किया हुआ है जो देखने में कुछ ऐसा लग रहा है, ठीक है जी। तो ये मैंने शॉर्ट्स के लिए रिकॉर्ड किया है, इस वजह से ये वर्टिकल है। आप अपने अकॉर्डिंगली लैंडस्केप, अगर आपकी वीडियो है तो आप लैंडस्केप भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके बाद आप आ जाइए Filmora में। Filmora में आने के बाद आप लेट्स से मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, यहाँ से आप देख सकते हैं कि क्या रेशो है आपकी प्रोजेक्ट की। मैं जो है वो पोर्ट्रेट बना रहा हूँ, मतलब टिकटॉक या जो रील्स वगैरह होती हैं या यूट्यूब शॉर्ट्स होती हैं उसके लिए बना रहा हूँ। तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दिया कि मेरा प्रोजेक्ट जो है वो इस टाइप का है, ठीक है। इसके बाद मैंने वहाँ से जाके वो वीडियो इंपोर्ट कर लेनी है। जी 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 जी, ये वो वीडियो है और साथ ये background है जो हम यूज़ करने वाले हैं। तो मैंने दोनों चीज़ें जो हैं वो अभी इंपोर्ट कर ली हैं। इसके बाद ये वाली जो चीज़ है वीडियो आपकी, आप इसको उठा के लाएंगे और यहाँ टाइमलाइन में डाल देंगे। तो मैं let's say thirty F P S के साथ ही जाता हूँ और स्टार्ट से मैं वीडियो कट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे स्टार्ट से नहीं चाहिए और मुझे एंड से भी नहीं चाहिए। मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए करना है, तो इस वजह से मैं इतनी लेंथी वीडियो नहीं एडिट करूँगा। तो मैंने इतनी अपनी वीडियो कर लिया। उसके बाद ये वाला जो background है ये मैं नीचे लगा रहा हूँ यहाँ पे और इसको मैं यहाँ तक लेके जा रहा हूँ। और आप देख रहे हैं कि ये अभी ऐसा कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ा। आपने इस वीडियो के ऊपर क्लिक करना है, ये जो वीडियो है टाइमलाइन में इसके ऊपर क्लिक करना है और ये जो ऊपर एक आइकन आ रहा है, एक पीसी सा बना है, उसके अंदर एक यूज़र, एक बंदा जो है वो नज़र आ रहा है, उसके ऊपर क्लिक करना है। तो ये आपको ऑप्शन देगा यहाँ पे ये वाले।
तो आपने यहाँ से क्रोमा की से ये वाली पेन टूल पे पिक करनी है और पेन टूल से आपने जाना है यहाँ पे अपने background में। आपका कोई भी background कलर हो सकता है, मेरा इस वक्त ग्रीन है और ग्रीन में भी कुछ इश्यूज़ हैं। आप देख सकते हैं कि मेरा जो है वो साया नज़र आ रहा है क्योंकि मैंने दीवार के बिल्कुल करीब होकर बनाया। अगर आप ये साया नहीं लाना चाहते तो आप कोशिश करिएगा कि आप जो अपनी लाइट लगा रहे हैं वो 45 डिग्रीज़ और ऊपर लगाएं ताकि आपको जो है साया ना आए। और अगर इस तरफ थोड़ा ज़्यादा कर लेंगे तो साया जो है वो नीचे की तरफ चला जाएगा और साया नहीं आएगा। दीवार से थोड़ा फासला भी रखेंगे तो तब भी ये ये इशू जो है वो फ़िक्स किया जा सकता है। तो मैं अब जा रहा हूँ यहाँ पे और मैंने यहाँ से यहाँ पे जाके ये मैंने सेलेक्ट कर दिया। अभी देख रहे हैं कि ये background अच्छे से रिमूव नहीं हुआ क्योंकि ये सेटिंग्स आपने करनी है कुछ यहाँ से, जैसे आपको ठीक लगे आपने वैसी करनी है। मेरे आप देख रहे हैं कि इससे इतना फ़र्क नहीं पड़ा, ठीक है, लेकिन आपने ये इनको थोड़ा सा एडजस्ट करना है। जैसे इसको मैं तकरीबन रखूँगा, ये अब ज़्यादा पता लगेगा जब आप अल्फ़ा में जाएंगे। अल्फ़ा ये जो नीचे ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करें और इन ऑप्शन को अपने अकॉर्डिंगली सेट करें, ठीक है। मैं जो है अभी इसको हंड्रेड पे ही रख रहा हूँ, लेकिन इसको थोड़ा डाउन लेके आ रहा हूँ। तकरीबन ये देख रहे हैं तकरीबन फिफ्टी पे ये जो है वो ठीक रिज़ल्ट दे रहा है, फिफ्टी पे, ठीक है, फिफ्टी पे या यस। अब जो एज थिकनेस है, जो मेरे बॉडी के कॉर्नर्स हैं, ठीक है, उनको कह रहा है, लेकिन ये जो background है अभी मैं इसको थोड़ा सा ना, ये देखें, इसको अपने अकॉर्डिंगली एडजस्ट करना है क्योंकि वो ये चीज़ आप देख रहे हैं कि ये जो दरमियान वाली चीज़ होगी वो वीडियो में आएगी। और वैसे भी जो मैं ज़्यादा ही कुछ पीछे हट के बैठा हुआ हूँ तो इस वजह से मैंने इसको ऐसे कर देना, ठीक है। मेरे जो साया आ रहा था वो इशू इस तरह रिजॉल्व हो गया, लेकिन आपकी वीडियो में साया नहीं होगा I hope, तो आपका ये इशू आएगा भी नहीं। मैं इसको आपको रेंडर करके थोड़ा सा दिखा देता हूँ कि ये रेंडर करके कैसी लग रही है। तो अगर आप इसे रेंडर करेंगे तो जो आपको एक्चुअल रिज़ल्ट होता है वीडियो का वो नज़र आना शुरू हो जाएगा Filmora के अंदर ही। अदरवाइज़ जो है वो थोड़ा सा पिक्सेलेटेड सा होता है और साइड से कॉर्नर्स भी रिमूव नहीं हो रहे होते। तो जब आप रेंडर कर लेंगे तो वो वीडियो कुछ ऐसी लगेगी। मैं यहाँ पे इस रेंडर को कैंसिल कर रहा हूँ क्योंकि मैंने जस्ट आपको एक ग्लिम्प्स देना, तो ये मैंने कैंसिल किया और उसके बाद आप वीडियो को प्ले करेंगे तो ये कुछ ऐसी लग रही है। यही क्लिप जो मैंने अभी इंपोर्ट किया है, इस वीडियो को मैं पहले से एडिट कर चुका हूँ, तो इसका जो रिज़ल्ट आया है वो आप ये देख सकते हैं कि कुछ इस तरह का है। ये वीडियो इस तरह की लग रही है, बिल्कुल professional लुक दे रही है ना। तो दे दिया ना आपको एक सस्ता सा सोल्यूशन। Thanks me later. मुझे तो ये ब्लू वाला background अपनी वीडियोस के लिए सबसे अच्छा लगता है। आप मुझे लाजमी तौर पर बताइएगा कि मेरी वीडियोस के लिए कौन सा background अच्छा है, ये वाला, ये वाला, ये वाला, या कोई भी और आप जो मुझे सजेस्ट करना चाहें। If you really enjoyed this video, hit the like button और आप ये वीडियो अपने ऐसे दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं जो यूट्यूब या दीगर Social Media प्लेटफॉर्म्स पर face cam videos बनाते हैं और उन्हें background का इशू होता है।